दोस्तों, delhi police head constable ministerial की आंसर की आउट हो चुकी है और आंसर की आउट होने के बाद से बहुत सारे बच्चों के भ्रम दूर हो गए और बहुत सारे बच्चों के जो दावे थे उनकी यहाँ पर हवा निकल गई। जिन बच्चों को लग रहा था कि मेरा पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है, मेरे नंबर बहुत ज़्यादा अच्छे आएंगे, उनको यहाँ पर अब टेंशन हो रही है कि मेरा cut off जो है वो मैं क्लियर कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि जब आप रियल एग्जाम में बैठे थे तो उस समय आपको लग रहा था कि हाँ ये भी ठीक है, इसे भी टिक कर देता हूँ, ये भी ठीक है, इसे भी टिक कर देता हूँ, क्योंकि उस समय आप वहां पर राजा थे। लेकिन जब बाद में आपके आंसर की आई तो वहां पर पता लगा आपको कि आपके साथ तो खेला हो गया नेगेटिव मार्किंग का। और नेगेटिव मार्किंग का ऐसा खेला हुआ कि बच्चे जहां पर एक्सपेक्ट कर रहे थे, मोस्टली क्या होता है कि भाई मेरे 70 नंबर बन रहे हैं तो मुझे लगेगा 68 तक तो मैं पहुंच ही जाऊंगा, ठीक है, क्योंकि लगभग लगभग मैं रहूंगा, मैंने सारे काट पीट लिए। लेकिन अब जो आंसर की देखी उसके बाद यहां पर लगने लग गया कि 70 के आसपास तो दूर के बाद बहुत ज्यादा नीचे आप आ गए हो नेगेटिव में, क्योंकि नेगेटिव ने यहां पर बहुत बड़ा रोल प्ले किया है बच्चों के मार्क्स को गिराने पे। सो आंसर की देखने के बाद आपको लेवल एग्जाम का पता लग गया, यार हम जो समझ रहे थे उससे कहीं ज्यादा अलग है, नेगेटिव का खेला पता लग गया। और अब बात तेज हो गई कि भाई cut off कितनी जाएगी हमारी मेल्स और फीमेल्स की, जिससे हमें पता लग सके हमारा सिलेक्शन हो पाएगा नहीं, हमारा, अ, फिजिकल के लिए हमें बुलाया जाएगा नहीं बुलाया जाएगा। तो आज की इस वीडियो में इसी के ऊपर हम बात करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको करना क्या है, बस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, सभी फैक्ट्स के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, अ, वैकेंसी के ऊपर, ठीक है, कुछ फैक्ट्स को देख लेते हैं। तो 835 यहां पर वैकेंसी है। ये जो वैकेंसी है ये मेल प्लस फीमेल दोनों की है भाई, ठीक है। अ, पाँच सौ, अ, पाँच सौ पचास समथिंग कुछ आपकी, अ, मेल्स की थी और 200 समथिंग कुछ आपकी फीमेल्स की थी, और दोनों मिला के आपके 835 यहां पर हो गए, ठीक है। अब अप्लाई कितने लोगों ने, फॉर्म कितने लोगों का यहां पर आया था, फॉर्म यहां पर अप्रोक्सीमेट 23 लाख जो कैंडिडेट्स हैं उनका यहां पर फॉर्म आए थे। किसके लिए आए थे आपके, अ, 835 पो-, पोस्ट के लिए, ठीक है। अब जब आप एग्जाम देने पहुंचे तो अगर मैं अटेंडेंस की बात करूं कि अटेंडेंस कितनी रही है, सो लगभग आपकी 40 टू 41% तक आपकी जो अटेंडेंस है वो आपको देखने को मिली थी। कई जब आपकी फाइनल सारी चीज होगी तो बाद में आपको पता लगेगा कि कुछ, अ, हल्का बहुत ऊपर हल्का बहुत नीचे ही है, लेकिन लगभग लगभग आपकी इतनी अटेंडेंस हुई है। सो 23 का अगर मैं 41% को अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो अप्रोक्सीमेट 9 टू 10 लाख के करीब, ठीक है, 9 टू 10 या 9.5 लाख के लगभग लगभग आपके ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने यहां पर आपके एग्जाम को दिया है, ठीक है। अब बुलाए कितने जाएंगे फॉर physical के लिए, अगर मैं फिजिकल की बात यहाँ पर करता हूँ तो लगभग लगभग आप 16,000 के करीब आपके जो कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर कॉल किया जाएगा फॉर फिजिकल के लिए, ठीक है। इतनी चीजें आपको समझ में आ गई हैं। कट ऑफ से पहुँचने से पहले ये फैक्ट्स आपको जानना जरूरी थे कि आप देख लो नौ नाइन नाइन पॉइंट फाइव जो कैंडिडेट थे, लैख कैंडिडेट थे जिनकी अटेंडेंस रही है, उसमें से सिर्फ सोलह हजार कैंडिडेट्स को ही कॉल किया जाएगा, सोलह हजार कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। सो यहाँ पर कंपटीशन कैसा आप खुद यहाँ पर चेक कर सकते हैं। साथ में अगर मैं बात करता हूं लेवल ऑफ एग्जाम की, लेवल ऑफ एग्जाम, तो भाई कुछ टाइम पहले तक जो लेवल ऑफ एग्जाम चल रहा था ना, वो बहुत सारे बच्चों के लिए इजी चल रहा था कि इजी है, अच्छा है, कुछ बच्चों के लिए मॉडरेट चल रहा था। बट अभी सारी चीज़ें देखते हुए ना, जो लेवल ऑफ एग्जाम वो मो-, आपका मॉडरेट टू डिफिकल्ट की श्रेणी के अंदर आ गया। आपकी, अ, जो मार्क्स आए उनको देखते हुए कि आपका मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल का कुछ शिफ्ट के अंदर डिफिकल्ट था, कुछ शिफ्ट के अंदर मॉडरेट था, बट ईजी तो बिल्कुल भी नहीं था आपका एग्जाम, ठीक है ना। क्योंकि आप कुछ सेक्शंस देखोगे, चाहे वो जीएस के सेक्शंस हो या कुछ और फर्दर सेक्शंस हो, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको परेशान करते नजर आए और कहीं ना कहीं आपसे गलतियाँ भी करवाई, जिसकी वजह से आपने दो ऑप्शंस के अंदर 50-50 खेलते हुए टिक किया और उसी का खामियाजा है कि आपके नेगेटिव मार्किंग ने यहाँ पर आपको मारा और आपके जो नंबर है वो यहाँ पर कम आए हैं, ठीक है। चलेगा, अगर मैं बात करता हूं आपके एवरेज अटेम्प्ट्स की, ठीक है, अगर मैं एवरेज अटेम्प्ट्स की बात करूँ, सो अगर मैं कुछ टाइम पहले की बात करता तो ये आपके सत्तर सौ, अ, सत्तर टू एटी आपके एवरेज अटेम्प्ट्स जा रहा था। बट अगर मैं अब आंसर की आने के बाद अगर मैं आपकी बात करता हूँ, सो लगभग लगभग ये मुझे लगता है आपका 65 टू सेव-, अ, 70 के लगभग बीच के अंदर ही आपका जो है वो average score आ रहा है। क्योंकि जो बच्चे दावे कर रहे थे कि हमारा 80 अटेम्प्ट हुआ है, हमारा 85 अटेम्प्ट है और हमें कोई दिक्कत नहीं है एग्जाम करने की, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं लग रहा है कि पैंसठ या इससे भी कम आप कह सकते हो आपका एवरेज अटेम्प्ट यहाँ पर रह गया है कि आपका बासठ से पैंसठ और सत्तर के बीच के अंदर ही आपका यहाँ पर सिमट कर रह गया है, ठीक है। सो ओवरऑल अगर हम सारी चीजें अगर हम चेक करते हैं, ओवरऑल अगर हम सारी चीजें देखते हैं, तो यहाँ पर आपको लगेगा कि एवरेज अटेम्प्ट्स भी घटे हैं, लेवल ऑफ एग्जाम्स के बारे में भी आपको पता लगा है, नेगेटिव मार्किंग ने आपको मारा है वो भी आपको पता लगा है, और इन सारी चीजों को देखते हुए अब आपकी कट ऑफ के ऊपर बात करते हैं कि इन सारे फैक्ट्स के बाद जो आपकी कट ऑफ है वो यहां पर कितनी रह सकती है। सो अगर बात करते हैं सबसे पहले मेल की, ठीक है, अब यहां पर जो मेल्स और फीमेल है उनकी कट ऑफ अलग-अलग जाती है और सबसे अच्छी बात यही है कि आपको एक जगह कंबाइंड कंपीट नहीं करना, मेल अपनी कैटेगरी में लड़ेगा, मेल मेल से लड़ेगा, फीमेल फीमेल से लड़ेंगी। सो यहां पर यह भी अच्छी बात है। सो अगर मैं मेल्स की यूआर कैटेगरी की यहां पर बात करता हूं, ठीक है, तो अप्रोक्सीमेट पैंसठ नंबर जिसके भी है ना, वो यहां पर आपका मान सकता है कि भाई हाँ उसको फिजिकल की तैयारी में लग जाना चाहिए यहां पर, ठीक है। अगर मैं ईडब्ल्यूएस की यहां पर बात करता हूं, यूआर के अंदर पैंसठ, अगर 59 मार्क्स ईडब्ल्यूएस से अगर आपके बन रहे हैं ना, तो आप यहां पर तैयारी में लग सकते हो, ठीक है भाई।
ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, अगर मैं ओबीसी की बात करता हूं तो 62, एससी और एसटी कैटेगरी की अगर मैं एससी की बात करता हूं तो 58 और अगर मैं एसटी कैटेगरी की बात करता हूं तो 53 मार्क्स आपके अगर बन रहे हैं मेल्स में तो आप यहां पर फिजिकल की तैयारी कर सकते हो। और हां, साथ में यहां पर प्लस माइनस चार नंबर का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, मतलब चार भी नहीं तो आप यहां पर मैक्सिमम से मैक्सिमम तीन नंबर का प्लस माइनस तीन, ठीक है, प्लस माइनस तीन, प्लस माइनस तीन और प्लस माइनस तीन आपका, ठीक है, प्लस माइनस तीन का ही डिफरेंस देखने को मिलेगा, ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर हम बात कर लेते हैं फीमेल्स की, ठीक है, अगर मैं यहां पर ही लिख लेता हूं ताकि इधर इनके मार्क्स जो है मैं वो लिखता जाऊंगा, बार बार हमें लिखना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर मैं बात कर लेता हूं फीमेल्स की, ठीक है, अगर मैं फीमेल यूआर की बात करूं तो यहां पर फीमेल्स की जो हालत है ना भाई, देखिए वो आ, कहने का ये नहीं है कि भाई फीमेल्स जो है वो उनके मार्क्स कम आए हैं या वो किसी तरीके से कम है, लेकिन फीमेल जो एक्सपेक्ट कर रही थी उससे कहीं ज़्यादा नंबर कम आए हैं, जहां तक हमारी बात हुई है कैंडिडेट से, ठीक है, उनकी एक्सपेक्टेशन जो थी उससे कहीं ज़्यादा आई हैं। मेल्स कहीं ना कहीं अपने आप में सर्वाइव कर रहे हैं कि अगर पैंसठ सोचा था उन्होंने तो भाई साठ के करीब आ गए, ठीक है, लेकिन अगर फीमेल्स ने साठ पैंसठ सोचा था तो पचास पर आकर ही रुक गई हैं, ठीक है, ऐसी चीज यहां पर देखने को मिल रही है। और बाकी आपके साथ क्या हुआ है आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताइएगा। सो जिन भी फीमेल्स के यूआर के अंदर 55 मार्क्स आ रहे हैं ना, 55 मैक्सिमम बता रहा हूं आपको, ठीक है, अगर 55 मार्क्स बन रहे हैं आपके, और अगर मैं यहां से बात करूं तो बावन से 55 के बीच में अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं, सो आप अपने फिजिकल की तैयारी रख सकते हैं। अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो 51 मार्क्स अगर आपके आ रहे हैं, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं ओबीसी की तो 53 मार्क्स तक, अगर मैं एससी की बात करता हूं तो 50 और एसटी कैटेगरी के अंदर आपके 47 मार्क्स तक अगर फीमेल्स में आ रहे हैं, सो आप अपनी फिजिकल की तैयारी कर सकती हैं। सो यहां पर आपको एक चीज देखने को मिली होगी कि हर कैटेगरी से, ये देखिएगा, अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो 50 प्लस, यहां मैं बात करता हूं तो 50 प्लस, यहां मैं बात करता हूं तो 50 प्लस, यहां मैं बात करता हूं तो 50 प्लस, और यहां पर लगभग लगभग आपका 50 आप मान सकते हो, ठीक है। सो आप देखोगे कि जिस भी फीमेल के, जिस भी फीमेल को अगर हम आपकी एसटी कैटेगरी को यहां पर छोड़ दें तो जिस भी फीमेल के 50 प्लस मार्क्स हैं, 50 से ऊपर नंबर आ रहे हैं, वो यहां पर 100% फिजिकल के लिए तैयारी करे।
ठीक है, तो वो यहाँ पर 100% फिजिकल के लिए तैयारी करे, क्योंकि पूरी पूरी उम्मीद है 50 प्लस वाली फीमेल्स को यहाँ पर बुला लिया जाएगा फिजिकल के लिए। अगर बात करें मेल्स की, तो मेल्स में यहाँ पर आप नहीं कह सकते कि 60 प्लस वाले को आपको बुलाया जाएगा, क्योंकि अगर 60 प्लस वाले के अंदर आप देखोगे यहाँ पर 5 का डिफरेंस है, लेकिन अगर यहाँ पर 3 पर हो गया तो 7 का भी, लेकिन 60 प्लस कितना, ठीक है, 60 प्लस कितना, ये यहाँ पर मेल्स के अंदर थोड़ी सी दिक्कत होगी कहने में। सो फीमेल्स के लिए आप कंफर्म है कि 50 प्लस जिसके भी, देखिए यहाँ पर अगर ईडब्ल्यूएस में 50 के इक्यावन भी हो गए ना तो भी आपके पास चांसेज है, प्लस टू भी होगा ना तब भी चांसेज है आपके पास, ठीक है। सो आपके अगर 50 प्लस फीमेल्स में है तो आप बिल्कुल 100% तैयारी करें, और मेल्स का यहाँ पर मैंने बता ही दिया है, और यहाँ पर प्लस टू का, प्लस माइनस टू का आप हेर फेर अपना लेकर चलना भाई, ठीक है, प्लस माइनस टू यहाँ पर उम्मीद है कि आपकी कट ऑफ थोड़ी बहुत नीचे देखने को मिले, लेकिन फिर भी आप प्लस माइनस टू लेकर ही चलना है यहाँ पर, ठीक है। सो फाइनल नहीं है ये, फिजिकल के लिए मैंने आपको बता दिया है कि इतने नंबर जिन जिन के भी हैं वो फिजिकल की तैयारी रखो, कभी भी आपको बुलाया जा सकता है, कभी भी आपके प्रोसेस स्टार्ट हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। सो अभी से अपनी तैयारी जो है वो आप स्टार्ट रखो, ठीक है। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। आपका कितने मार्क्स हैं, कितने गलत किए हैं आपने, रोज आपके कितने अटेम्प्ट करके आए, सारी चीजें आप मुझे कमेंट में बताना। एक बार हम भी देखेंगे कि भाई आपका स्कोर क्या रहा है, कितना आप अटेम्प्ट करके आए हो, कितना आप सर्वाइव कर पाए हो इस नेगेटिव मार्किंग और एक डिफिकल्ट लेवल के एग्जाम में, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्कार।